सभी प्यारे विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत साथियों RAITHAN के 10 मिनट वाले शो में। कोशिश कर रहे हैं हम लोग कि दो ढाई घंटे का टॉपिक है उसे 10 मिनट में लेके आए और इस तरीके से उस टॉपिक को डिजाइन किया जाए, इस प्रकार से उस टॉपिक को तैयार किया जाए कि छूटे कुछ भी नहीं, केवल शब्दों का जमाव, मुख से निकलने वाले सेंटेंस, उनकी व्याख्या उस प्रकार से हो कि हम समय को सीमित करते आए। नब्बे प्रतिशत समय तो हमारे नोट्स सीमित कर देते हैं। ये नोट्स हैं आप लोगों की, इन्हें ब्रह्मास्त्र नोट्स का हमने नाम दिया है। RAITHAN के ऐप पर जाएंगे, फ्री स्टडी मटेरियल में आप लोगों को निःशुल्क ई बुक के रूप में उपलब्ध है। तो आज ये आप लोग अभी डाउनलोड करेंगे गूगल प्ले स्टोर से RAITHAN का ऐप डाउनलोड करके फ्री स्टडी मटेरियल में जाएंगे, आराम से पढ़े, आपका दिल कहे कि सर वाकई गजब नोट्स हैं, समय बचा रहे हो आप लोग। समस्त नोट्सों को यूट्यूब पे पढ़ाया जा रहा है, उन्हीं नोट्सों से है ये, तो आप बिल्कुल ऑर्डर करिए और स्पाइरल बाइंडिंग के साथ आपके घर बैठे तीन से चार दिन में आप लोग ऑनलाइन मंगवाइए। करते हैं टॉपिक की शुरुआत साथियों। rajasthan ke mahal यानी जो राजा महाराजाओं के निवास स्थल हुआ करते थे उन्हें हम लोगों ने महल की है। महल में से आप लोगों के एक तो है कहां, दूसरी बात उसकी क्या विशेषता है, उसका निर्माण किसने करवाया, तो ये सवाल पूछता है। तो यहां आपको हल्का दिखाई दे रहा होगा क्योंकि आपके सैकड़ों महल हैं और दस मिनट पढ़ने जा रहे हैं, समस्त आपके पीडीएफ पे मैंने नोट कर दिया है बिल्कुल, और टेलीग्राम पे इसकी वो डालूंगा तो आप लोग टेलीग्राम से प्राप्त कर ले सकते, ठीक है। आगे देखिए, सबसे पहले बात करते हैं मुबारक महल। साथियों मुबारक महल Rajasthan में दो हैं, एक मुबारक महल टोंक में है, एक मुबारक महल जयपुर में है। दोनों में फर्क क्या है? जो टोंक का मुबारक महल है वो ध्यान रखिए मुस्लिम शैली में निर्मित है, और Rajasthan का आप लोगों के जयपुर का मुबारक महल है वो आपके मुगल, यूरोपीय और राजपूत स्थापत्य कला में है। सबसे बड़ा अंतर तो यही है। इसका निर्माण माधो सिंह ने करवाया। भाई टोंक Rajasthan की मुस्लिम रियासत है। अब टोंक में एक और है, उसे कहते हैं सुनहरी कोठी। अरे भाई सुनहरी कोठी है, लोग टोक ना दें, ये ध्यान रखना आप लोग, तो वह कहां है? टोंक में है। मित्रों जयपुर के अंदर हम आए तो नाहरगढ़ का दुर्ग है जिसे महलों का दुर्ग कहते हैं, वहां एक जैसे नौ महल बनवाए माधो सिंह ने अपनी रानियों के लिए। तो एक जैसा नौ महल निर्माण करवाया सवाई माधो सिंह ने, नाहरगढ़ दुर्ग में है और पासवान रानियों के लिए बना है। एक साथ ही आप लोगों की सिटी पैलेस जिसे हम लोग चंद्र महल भी कहते हैं, आपने कई बार पढ़ा होगा कि चांदी के दो सबसे बड़े जलपात्र जो माधो सिंह के समय बने थे, नौ सौ पैंतालीस, तीन सौ पैंतालीस किलोग्राम का एक चांदी का जलपात्र था, वो सिटी पैलेस में है। माधो सिंह का जो आत्म सुख है सबसे प्राचीन, वो आपके सिटी पैलेस में है। तो ध्यान रखें आप लोग, चंद्रमहल और सिटी पैलेस, इसका निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया। इसके वास्तुकार विद्याधर है। ये सात मंजिला है और नीचे मेरा लिखा हुआ है सबसे बड़ा आत्म सुख और चांदी के जलपात्र है।
जल महल जयपुर साथियों, ये ध्यान रखिए जल महल है, इसमें दो मंजिला है और वर्गाकार आकृति में है। तो चंद्र महल का निर्माण भी सवाई जयसिंह ने करवाया और जल महल का निर्माण भी सवाई जयसिंह ने करवाया। दो खास बातें यहां। नंबर एक कि सर दो मंजिला है और वर्गाकार में है, ऊपर से बूंद गिरेगी नीचे फैलेगी तो वर्गाकार फैलती है पानी की, ध्यान रखना आप लोग। जल महलों की नगरी, ये जल महल जयपुर में है, जल महलों की नगरी डीग को कहते हैं और डीग अपने आप में जिला बन गया है, पहले भरतपुर में था अब जिला बन गया है। और ये ध्यान रखें जो डीग के जल महल है उनके निर्माण की आपसे बात करें तो आप लोग कहेंगे सर निर्माण बदन सिंह ने करवाया और सूरजमल ने करवाया। तो फवारों की नगरी डीग कहेंगे, जल महलों की नगरी डीग कहेंगे जो कि जिला बन गया है। भाई क्लास को लाइक और शेयर करके आपका मन करे तो हौसला जरूर बढ़ाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। सिसोदिया रानी का महल, ये सिसोदिया रानी है, सवाई जयसिंह की धर्मपत्नी का नाम चंद्रकंवर था, जो मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह द्वितीय की बेटी थी। सिसोदिया की बेटी होने के कारण इस महल को सिसोदिया महल कहा है, क्योंकि यह महल उनकी याद में बनवाया था सवाई जयसिंह ने। दीवान ए खास और साथियों दीवान ए आम, ये आम लोग हैं, ये खास लोग हैं। जिस महल में आके आम जनता बैठा करती थी वो आम महल हो गया, और जिस महल में आके खास जनता बैठी कर, बैठा करती थी वो खास महल हो गया। तो ये ध्यान रखिए दीवान ए आम जयपुर में है, जिसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह द्वारा करवाया गया था, और दीवान ए खास जयपुर में है जिसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने करवाया। दोनों ही जयपुर में है, लेकिन दीवान ए खास दीवान ए आम, आम लोग आके बैठेंगे वो महल दीवान ए आम, और दीवान ए खास खास आके बैठेंगे वो दीवान ए खास। आमेर महल साथियों जयपुर में है और मानसिंह प्रथम के द्वारा बनवाया गया। हिंदू मुगल स्थापत्य कला का मिश्रण है, यह आमेर दुर्ग में है। शीश महल जयपुर में, शीशे से बना होगा भाई, कांच से बना होगा ना, तो शीशे और कांच से बना है, शीशे और कांच से बना है, इसलिए उसको शीश महल कहते हैं जयपुर में। और कांच में साफ दर्पण दिखाई देता है, इसलिए इसका उपनाम क्या हो गया, दर्पण धाम हो गया। बात करते हैं मित्रों हम लोग हवा महल। हवा महल जयपुर में है, ये ध्यान रखें आप लोग। सवाई प्रताप सिंह के द्वारा बनाया गया था। वहां सवारियां निकलती थी गणगौर के लिए, ताकि रानियां वहां से देख सके, पासवान वहां से देख सके। तो नौ सौ तिरपन तिरपन खिड़कियों का एक महल तैयार किया और वो महल की आकृति भगवान कृष्ण के मुकुट के समान है, इसलिए इसे ए, मुकुट मणि भी कहते हैं। पांच मंजिला है साथियों, मैं याद करवाता हूं। शरद और रतन विचित्र बात कर रहे हैं, प्रकाश और हवा को पकड़ते हैं। क्या कभी प्रकाश और हवा पकड़ में आई है? शरद और रतन, शरद और रतन विचित्र बात करते हैं, शरद और रतन विचित्र बात कर रहे हैं, प्रकाश और हवा को पकड़ रहे हैं। कभी प्रकाश और हवा पकड़ में आई? नहीं आई। विचित्र बात है, जरा देखिए।
सवाई प्रताप सिंह ने कारीगर लालचंद उस्ता, नौ सौ तिरपन खिड़कियाँ हैं, पाँच मंजिला है, पहली का नाम शरद, दूसरी का नाम रतन, तीसरी का विचित्र, चौथी का प्रकाश और हवा। शरद और रतन विचित्र बात कर रहे हैं, प्रकाश और हवा को पकड़ रहे हैं। यहाँ उपनाम कृष्ण का मुकुट हो गया, सत्रह सौ निन्यानवे में बनाया था। सामोद महल जयपुर में बिहारी दास ने बनवाया था। पिछोला झील के किनारे उदयपुर में साथियों दो महल हैं, एक जग मंदिर है, एक जग निवास है। मंदिर पहले बनाए, निवास बाद में बनाए। मंदिर दो लोगों ने बनाया है, निवास एक ने बनाया है। तो जग मंदिर पैलेस जो है वो पिछोला झील उदयपुर में है। कहां है? पिछोला झील उदयपुर में है। और उसका निर्माण जो करवाया वो महाराणा करण सिंह ने शुरू किया था, लेकिन महाराणा करण सिंह का 1628 में मृत्यु हो गई थी, तो पूर्ण करवाया जगत सिंह ने। ये वही जग मंदिर है जहाँ पे साथियों शाहजहां अपने पिता के विद्रोह के समय आके ठहरा था और अठारह सौ सत्तावन क्रांति में जब नीमच से अंग्रेज भागे उन्होंने यहाँ शरण ली थी। जग निवास महल ये बाद में बना है, ये जगत सिंह प्रथम ने पूर्ण करवाया, ये जगत सिंह द्वितीय ने करवाया। राजमहल उदयपुर में है साथियों। मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर नगर बसाया, तो सीधी सी बात है वहाँ राजमहल ही बनवाए, तो उदय सिंह जी ने बनवाया और इनके उपनाम राजस्थान के बिंडसर है, ये फर्गुसन ने कहा था। क्लियर? आगे बढ़े हम लोग। अब आते हैं साथियों हम लोग उदयपुर में एक महल और है, सज्जनगढ़ महल। ये जो सज्जनगढ़ महल है, क्या कहेंगे हम लोग, ये जो आपके सज्जनगढ़ महल है, कौन सा महल है? सज्जनगढ़ महल। ये, ये ध्यान रखें आप लोग, ये आप लोगों के कहां है, ये अलवर में नहीं है, ये यहां गलती से टाइप हो गया, यहां आप करेक्शन करेंगे उदयपुर, अलवर में नहीं है, करेक्शन कर लीजिए उदयपुर। तो महाराणा सज्जन सिंह ने बनवाया, जिसे मेवाड़ का मुकुट मणि और वाणी विलास महल कहते हैं, ये ध्यान रखें आप लोग। साथियों हमारे पास तीन शब्द हैं, एक थंबा है, अधर थंब है और एक थुम्बिया है। थुम्बिया थू डूंगरपुर में ऊ की मात्रा लग रही है, तो थुमिया डूंगरपुर में है। जोधपुर में एक थम्बा है, बीच में आके नागौर में कहा डूंगरपुर नहीं जाना, नागौर में आके अधर्मी रह गए। भाई किसी ने कहा कि एक थम ने कहा कि एक थुमिया के पास जाना है डूंगरपुर में, लेकिन नागौर में जाके वापिस आ जा, तो अरे गुरुजी अधर झूल में छोड़ दियो, ना तो इधर का छोड़ा ना इधर का छोड़ा, तो अधर थम कहाँ है? नागौर में। तो एक थम महल आप लोगों के जोधपुर में, इनका निर्माण महाराजा अजीत सिंह ने करवाया और इसे प्रहरी मीनार भी कहते हैं। अधर थम्बा महल ये नागौर में है साथियों, गोठ मांगलोद में। एक एक थुमिया महल है डूंगरपुर में, तो एक थंबा जोधपुर, एक थुमिया नागौर, एक अधर थंबा नागौर में और एक थुमिया डूंगरपुर में। जसवंत थड़ा महल साथियों जसवंत सिंह की याद में मारवाड़ के शासक जस, अ, सरदार सिंह ने बनवाया। मेहरानगढ़ दुर्ग की तलेटियों से नीचे उतरेंगे तो वहाँ आप लोगों को ये सफेद संगमरमर पत्थर से बना हुआ है और इसे किसी की याद में बनवाया तो Rajasthan का ताजमहल कहते हैं। ये ध्यान रखें आप लोग। याद में जिसके बनवाया जसवंत सिंह द्वितीय की याद में, जसवंत सिंह द्वितीय की याद में किसने बनवाया? सरदार सिंह ने। ये ध्यान रखें आप लोग, Rajasthan का ताजमहल कहते हैं। उम्मेद महल जो कि जोधपुर में है, उम्मेद महल जोधपुर में है, राज्य का सबसे बड़ा रिहायशी महल है वो उम्मेद महल है जोधपुर में। बहुत सी आप लोगों को देखो शाही शादियां वहां होती है, ये ध्यान रखें आप लोग। राई का बाग महल ये महाराजा जसवंत सिंह ने बनवाया था और दयानंद सरस्वती जो आए थे मारवाड़ जोधपुर, वो यहीं ठहरे थे, ये ध्यान रखें आप लोग। चोखे लावा महल जोधपुर मेहरानगढ़ के दुर्ग में है, कई बार नाम सुना होगा। मारवाड़ चित्रशैली के लिए जो प्रसिद्ध स्थल आप लोगों का वो है, वो चोखे लावा महल है। मारवाड़ चित्रशैली के लिए सबसे प्रसिद्ध जो महल है वो चोखे लावा महल है। काका जी की दरगाह जो कि प्रतापगढ़ में है। तीन शब्द हैं Rajasthan का ताजमहल। तो Rajasthan का जो ताजमहल है, क्या कहा मैंने, Rajasthan का जो ताजमहल है वो Rajasthan का ताजमहल हम किसे कहेंगे? वो जसवंत थड़ा को कह रहे हैं। काठल का ताजमहल हम प्रतापगढ़ कह रहे हैं, काठल का ताजमहल काकाजी दरगाह प्रतापगढ़ कहते हैं। हाड़ौती का ताजमहल अवली मीणी का महल को कहते हैं। तो तीन आपको ताजमहल याद करके चलने हैं। Rajasthan का ताजमहल जसवंत थड़ा, हाड़ौती का ताजमहल अबली मीणा का महल, और हम लोग बात कर रहे हैं आप लोगों के साथियों काठल का ताजमहल काकाजी की दरगाह प्रतापगढ़। अबली मीणी का महल कोटा में हो गया, निर्माण राव मुकुट सिंह ने करवाया। Rajasthan का दूसरा ताजमहल कर्नल जेम्स टोड ने कहा है, हाड़ौती का ताजमहल तो कहलाएगा ही। अबेड़ा महल कोटा, इसे हाड़ौती का हवा महल कहते हैं। हवा महल Rajasthan में है, लेकिन हाड़ौती का हवा महल है ये हम किसे कहते हैं? अबेड़ा महल को अभय सिंह ने बनवाया। खेतड़ी महल झुंझुनू में, इसका निर्माण भूपाल सिंह ने करवाया, लेकिन यहां अजीत सिंह का नाम प्रसिद्ध है क्योंकि यहां पे स्वामी विवेकानंद जी आए थे, वो खेतड़ी महाराज अजीत सिंह के समय आए थे और अजीत सिंह जी ने ही इन्हें नाम दिया था, ध्यान रखना आप लोग। तो निर्माण आप पूछे तो अजीत सिंह जी मत कर जाना, निर्माण भूपाल सिंह जी द्वारा करवाया गया और कब करवाया गया? 1889 में स्वामी विवेकानंद यहां रुके थे, अजीत सिंह के समय ये यहां रुके थे, ध्यान रखना। निर्माण भूपाल सिंह ने, फिर कह रहा हूं मैं आप लोगों को, ठीक है। तो मिशन मठ बनाया और नरेंद्र नाथ से विवेकानंद नाम रखा। लखनऊ का भूल भुलैया महल और जयपुर के हवा महल की झलक देखने को मिलती है और इसे शेखावाटी का हवा महल कहते हैं। हाड़ौती का हवा महल, अबेड़ा महल को हवा महल जयपुर में शेखावाटी का हवा महल कहेंगे तो इसे कहेंगे। सरिस्का पैलेस अलवर में छोटे छोटे हैं आप लोगों के, विनय छोटे छोटे, इनमें कोई डिटेल नहीं है। विनय विलास महल अलवर में है, गणिका वेश्याओं के चित्र हैं। अलवर चित्र शैली की विशेषता है कि वहां अंग्रेजों का प्रभाव रहा है, तो आप चित्र शैली में पढ़ते हैं कि अर्धनग्न अवस्था में चित्र मिलते हैं, वेश्याओं के चित्र मिलते हैं वहां पे।
सीली शेड महल की बात करें, यह अलवर में है, इसका निर्माण राजा विनय सिंह ने अपनी पत्नी शीला देवी की याद में करवाया। रूठी रानी का महल एक आमेर में, अजमेर में है, नूरजहां का। एक रूठी रानी का महल मांडलगढ़ भीलवाड़ा में है, वो शायद उम्मा का होना चाहिए, जो कि मालदेव की रूठी रानी थी। काष्ठ प्रसाद महल झालावाड़ में लकड़ी का बना हुआ है, इसका नाम रेन बसेरा है उपनाम। और लालगढ़ महल बीकानेर में यूरोपियन शैली में बना हुआ है। झाला रानी का महल कुंभलगढ़ राजसमंद में है, निर्माण कुंभा ने अपनी पत्नी की याद में करवाया। केसर विलास व स्वरूप निवास महल है, वो आपके सिरोही में है, ये ध्यान रखें आप लोग। तो ये नोट्स मैं आप लोगों को ऐप पे डलवा रहा हूं, टेलीग्राम को भी ज्वाइन करें, टेलीग्राम पे आप लोगों को यहां डाले जा रहे हैं और ऐप पे RAITHAN के ऐप पे आप डाउनलोड करना है और आपको फ्री स्टडी मटेरियल में जाना है और फ्री स्टडी मटेरियल में जाके आप लोगों को बढ़िया तरीके से अध्ययन करना है। RAITHAN आपके साथ है, साथ रहेगा, आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएगा, ये ध्यान रखें आप लोग। किस तरीके से समय को कम करके लाया जाए, किस तरह के विद्यार्थियों का समय बचाए, साथियों उसमें RAITHAN आप जानते हो। तो आप सभी का आशीर्वाद बना रहे। राम राम साहब, धन्यवाद, थैंक यू।